जोड़ते हैं हम च्वाइन करते हैं उन्ही को हम च्वाइनिंग वर्ट कहते हैं ओके सो चिल्डन हम कंजंक्शन को बहुत अच्छे से समझने के लिए पहले हम कुछ एक्जाम्पल्स अपनी बुक से पढ़ना स्टार्ट करेंगे सो एवरिवन ओपन यो बुक चाप्टर नम्बर 16 और पीच नम्बर 47 तो सबसे पहले हम अपनी बुक पढ़ेंगे बुक के एक्जाम्पल्स पढ़ेंगे उससे समझें के एक दिन हम लास्ट में समझेंगे कि कंजक्शन वर्ड आक्शुली किसे कहते हैं ओके आप पिक्शर में देख रहे हो तू बुआ है यह दोनों फ्रेंड से तो यहाँ पे दो अलग-अलग वर्ड क्या है अमित और वेब हो तो इन दोनों वर्ड को जोईन कौन कर रहा है अमित और वेबो के बीच क्या लगा हुआ है एंड अन्ड यानि कि यह अमित और वेबो को जोलने का काम कर रहा है कौन सा वर्ड इन दोनों को जोल रहा है a and d and here the word and joins the two words यहाँ पे जो word आपका and है यह क्या कर रहा है two word को join कर रहा है two word कौन-कौन है एक amit है और एक web है यह दोनों word को and join कर रहा है तो यहाँ पे and क्या हुआ हमारा consumption हुआ हुआ second example देखते है the elephant is big but the cat is small here the word but joins the two sentences उपर हमने देखा amit और two words थे दोनों word को join किया गया and say अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि the elephant is big but the cat is small यहाँ पे दो sentence है पहला sentence है the elephant is big और दूसरा sentence है the cat is small तो इन दोनों को जोड कौन रहा है but इसे जोड रहा है तो बट यहाँ पे क्या हुआ आपका conjunction हुआ हम यह भी बोल सकते है the elephant is big and the cat is small ओके तो student यहाँ पे दो अलग-अलग sentences को साथ में जोडा जा रहा है और जोडने के लिए एक नय word का स्तमाल हो रहा है नया word यूज हो रहा है जो नया word यूज होता है दो sentence या दो word को join करने के लिए जोडने के लिए उन्हे को हम conjunction कहते है जैसे पहले sentence में the elephant is big but the cat is small तो यहाँ पे but क्या है joining words है conjunction है second the elephant is big and the cat is small यहाँ पे and joining words है conjunction है यह दो sentences को जोड रहा है next example देखते है is your dog black और white यहाँ पे भी देखिए black और white इन दोनो words को जोड़ा जा रहा है क्या तुम्हारा कुटा सफेद या काला है means दो word को अपस में जोड़ा जा रहा है black और white black या white और means होता है या is your dog black और white क्या तुम्हारा कुटा काला या सफेद है तो दो word black और white को जोड़ा जा रहा है किससे or और से the word और joins the two words यहाँ पे two words किसके थूँ जुड़े और के थूँ तो student आपने अभी पढ़ा कि जब कभी हम दो words को दो sentences को या दो group of words को या sentence group of sentences को जब हम join करते हैं जोड़ते हैं तो जिस word से हम जोड़ते हैं उन्ही को हम conjunction या joining words कहते हैं clear? So children, आज क्योंकि आपका ये new chapter है इसलिए हम बहुत ज़्यादा असके बारे में नहीं पढ़ेंगे आज सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे आप इसे जो मैंने अभी आपको पढ़ाया है आप इसे अपने आप से पढ़िए अच्छे से और इसे समझे आपका ये homework है कि आपको अभी जितना आप पिक्षर में देख रहे हो सिर्फ इतने paragraph में आपको जहां कहीं पे भी joining words दिख रहा है like and, or, but ये joining words आपको दिख रहा है उसे आपको underline करना है clear? ये आपका homework है आपको समझ में आया जो भी आप अभी इस पिक्षर में देख रहे हो सिर्फ इतने paragraph में जितना भी आपको joining words दिख रहा है आपको उसे pencil से underline करना है this is your homework, okay?